ध्यान दो इस पर क्या बता रहे हैं। तो अब जो हमारा topic है वो है Cauchy sequence. Cauchy sequence, ठीक है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। अब इसको पहले पहले समझिए Cauchy sequence एक्चुअल में हमारा होता क्या है। तो let xn be a real sequence, xn be a real sequence.
Real
और अब ये सीक्वेंस जो हमारा है, ठीक है, सबसे पहली चीज़ यहाँ पे ये है कि Cauchy sequence हमें सीखने में क्या मदद मिलेगी, मतलब Cauchy sequence एक्चुअली में क्या बताता है। Cauchy sequence एक्चुअली हमें ये बताता है कि कुछ टर्म के बाद या कुछ टर्म से, है ना, कुछ टर्म के बाद ऐसा एक टाइम आएगा जिसमें से अगर हम उन सीक्वेंस के बीच के डिस्टेंस निकालेंगे तो वो लेस देन एप्सिलॉन होगा। सीक्वेंस बीच का हम डिस्टेंस निकालेंगे तो वो लेस देन एप्सिलॉन होगा, ये डेफिनेशन हमारी एक्चुअल में कहती है, राइट। तो इसको हम सीखेंगे ऑन the इससे स्टेज में। तो इसको हम ऐसे लगाएंगे कि let xn be a real sequence, ठीक है, for all epsilon greater than zero, ठीक है, there exist a positive integer m, a positive integer m such that, ठीक है, xn minus xm less than epsilon, ठीक है, less than epsilon for all n greater or equal to m, n greater or equal to m.
epsilon.
Let, देखो ध्यान से समझो, let xn be a real sequence for all epsilon greater than 0 and then there exists a positive integer m, एक m ऐसा इंटीजर एग्जिस्ट करेगा जहां से एक m एक ऐसा आपको मिलेगा इंटीजर जहां से इनके सीक्वेंस के बीच का जो डिस्टेंस होगा वो लेस देन क्या होगा, एप्सिलॉन होगा, फॉर ऑल एप्सिलॉन, सभी एप्सिलॉन के लिए, समझे समझे।
Yes sir.
तो ये जो m चॉइस है, ये जो m की चॉइस है वो एप्सिलॉन पे डिपेंड करती है। आप एप्सिलॉन दोगे तब उसके अकॉर्डिंग m की चॉइस आपको मिलेगी और फिर उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे चेक करना पड़ेगा, समझे नहीं समझे। तो ये कहलाता है हमारा Cauchy sequence. अच्छा, इसी में एक डेफिनेशन और आ जाती है कि let xn be a real sequence, xn be a real sequence, ठीक है, for all epsilon greater than 0 there exist m belongs to natural number, ठीक है। Let xn be a real sequence for all epsilon greater than 0 there exist m belongs to natural number, मतलब वो पॉजिटिव इंटीजर। फिर मैंने लिखा यहाँ पर कि x m plus p plus x m less than epsilon for all p greater than zero, है ना, जैसे मैंने ये लिखा, सपोज करो, तो इसका मतलब ये सेंस क्या कह रहा है, मतलब ये सेंस कह रहा है कि सभी पी के लिए हमें इनका जो डिस्टेंस होगा, इनके सीक्वेंस के बीच का जो डिस्टेंस होगा, टर्म के बीच का जो डिस्टेंस आएगा वो क्या होगा, एप्सिलॉन से छोटा होगा। तो अगर मैं किसी एक फिक्स एन की बात करूं, कोई एक पॉइंट है, हम तुम्हें एग्जांपल दे देते हैं और मेरा क्वेश्चन भी है ये कि मान लो कोई लेट एक्स एन भी है real sequence for all epsilon greater than zero, ठीक है, और ऐसा हमने दे दिया तुम्हें, ठीक है ना। तो हमने तुमसे पूछा कि mod of x n plus one minus x n less than epsilon for all p greater than, sorry यहाँ पे ऐसा है लेस देन एप्सिलॉन। तो मैं तुमसे पूछूं कि ये लेस देन एप्सिलॉन है, लेस देन एप्सिलॉन है, मतलब समझना मेरी बात को, पूरी सीक्वेंस दिया जाएगा, डिफाइन होगा, और वो लेस देन एप्सिलॉन है, तो मैं क्या इसको कन्वर्जेंट बोल सकता हूँ या नहीं, because मतलब इसको कॉसी बोल सकता हूँ या नहीं,
बोल सकते हैं।
मेरी बात समझना, फिर से मैं बता रहा हूँ कि रियलिटी में दिया गया गया है। <clears throat> एक्चुअल में क्या दिया गया है कि एक सीक्वेंस दिया गया है जो कि बी द real sequence है हमारे पास, ठीक है, और उस सीक्वेंस में आपको दिया गया है कि ये जो सीक्वेंस है for all epsilon greater than zero, सभी एप्सिलॉन के लिए मेरा एक कंडीशन प्रूव होता है कि mod of x n plus one minus x n less than epsilon. तो मेरा प्रश्न ये है, क्या ये कॉसी होगा, क्या ये कॉसी होगा? होगा, पक्की बात। एक बात और जान लो, every Cauchy sequence is a convergence sequence, इसको कॉसी क्राइटेरिया, कन्वर्जेंस क्राइटेरिया भी बोलते हैं। Every Cauchy sequence is a
Convergence
convergence sequence and every convergence sequence is a Cauchy sequence.
Cauchy sequence.
ये क्राइटेरिया इसका होता है, तो तुम इसमें सेंस लगाना। आपने बोला ये ट्रू है, है ना, और एक्चुअल में ये फॉल्स है। क्यों फॉल्स है? क्योंकि ये डेफिनेशन अगर हम लगाएंगे भी, मान लो ये क्या था, p is greater than zero था, तुम सोचोगे कि सर वन तो p is greater than zero ही है, तो ट्रू होना चाहिए, लेकिन फिर भी ये फॉल्स है। क्यों फॉल्स है मैं तुम्हें बताता हूँ क्यों फॉल्स है। एक्चुअल में बेटा ये जो डेफिनेशन है उसमें ध्यान से देखोगे तो for all p is greater than zero लगा है, पर्टिकुलर कोई पी नहीं लगा है। यहाँ पे क्या लिखा है, for all p greater than zero. इसका मतलब क्या हुआ, जीरो से बड़े सभी पी के लिए होना चाहिए, ना कि पर्टिकुलर एक पी के लिए होना चाहिए। अगर इसको हम फॉल्स करना चाहें तो आपको हम एक सीक्वेंस दे रहे हैं फॉल्स करने के लिए, एक्स एन बराबर हमने रूट एन दे दिया, तो एक्स एन प्लस वन कितना आएगा बेटा, रूट एन प्लस वन आएगा। और फिर हम अगर एक्स एन प्लस वन और माइनस एक्स एन कर दें तो रियलिटी में ये बनेगा root n plus one minus root n बन जाएगा। और ये एक कन्वर्जेंट है, ये हमने पहले शो किया है, नहीं है क्या? कैसे कैसे हमने इसको बताया था, अगर इसको मैं ऐसे लिख दें, ठीक है,
Yes sir.
ऐसे लिख दें, ऊपर बचेगा क्या हमारे पे one, one upon under root N plus one और प्लस रूट एन। एक्चुअल में क्या है, कन्वर्जेंट है ये, लेकिन रियलिटी में ये सीक्वेंस कैसा है, डाइवर्जेंट। तो किसी एक पर्टिकुलर कंडीशन के लिए कन्वर्जेंट हुआ कि नहीं हुआ, लेकिन किसी एक पर्टिकुलर कंडीशन के लिए मैं कन्वर्जेंट हो रहा है तो इसको मैं ये मतलब ये नहीं कह सकता हूँ कि वो सभी के लिए क्या होगा, कन्वर्जेंट होगा, वो पूरा सीक्वेंस कन्वर्जेंट होगा। क्या ये सीक्वेंस कन्वर्जेंट है एक्स एन, रूट एन क्या कन्वर्जेंट है, नहीं, रूट एन क्या एक्चुअल में डाइवर्जेंट है। तो इसका मतलब ये कॉसी प्रूफ नहीं करे, क्योंकि जो कॉसी होंगे एक्चुअल में वो हमारे कन्वर्जेंट सीक्वेंस पक्का होंगे, और जो कन्वर्जेंट सीक्वेंस होंगे वो पक्का है कि वो cauchy sequence होंगे। अगर ये कन्वर्जेंट नहीं डाइवर्जेंट है, इसका मतलब है cauchy sequence कभी नहीं हो सकता, लेकिन पर्टिकुलर ये कंडीशन ये प्रूफ वगैरह नहीं कर रहा है, अरे कर रहा है, समझ में आ रहा नहीं आ रहा है। तो हमारे पास ये सिचुएशन निकल के आई यहाँ पर, तो इससे एक बात हमें सिद्ध मिल गई कि अगर ऐसा कभी मिल जाए, यहाँ टू मिल जाए, यहाँ थ्री मिल जाए, फोर मिल जाए, पर्टिकुलर एक वैल्यू के लिए, पी की एक वैल्यू के लिए, तो यार रखो पर्टिकुलर कोई एक पी की वैल्यू दे रहा है तो वो हमारा कॉसी सेटिस्फाइड नहीं है। कॉसी सेटिस्फाइड करना है तो हम सभी पी की बात करेंगे, किसी एक पर्टिकुलर पी की बात नहीं करेंगे। किसी एक पर्टिकुलर में अगर कोई कन्वर्जेंट है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो पूरे ओवरऑल सीक्वेंस में हमारा कन्वर्जेंट हो रहा है, बात समझे। हो सकता है कि किसी पी की दो तीन वैल्यू पे कन्वर्जेंट हो, हो सकता है वन पे, टू पे, थ्री पे कन्वर्जेंट हो जाए, बाकी सब पे ना हो। हो सकता है P equal to one two three four लिया, बाकी सब पे ना हो। जब तक सभी पे नहीं हो तब तक हम ये बात कह ही नहीं सकते हैं कि हमारा ये ट्रू होगा। बात समझे? नोट करना है, नोट कर लो, एग्जाम्पल भी लिख लेना। तो हमारे पास एक सीक्वेंस है वन बाई एन, क्या सीक्वेंस है, वन बाई एन।
One by
इसको मुझे दिखाना है कि ये कन्वर्जेंट है by Cauchy, using Cauchy sequence. तो इस कन्वर्जेंट कैसे शो करोगे कि पहले ये शो करोगे कॉसी है कि नहीं है। हमने बोला is
cos
cauchy sequence, एक क्वेश्चन लग गया। तो इसको कैसे शो करेंगे, तो पहला हमारा काम क्या होगा,
m plus n पहले x n plus
तो पहले हम X N minus X M ढूंढें,
yes sir x m minus x m yes sir
ठीक है। तो ये क्या बनेगा बताओ, one upon N
plus minus one upon n yes sir
minus one upon M, और ये क्या बनेगा, जब भी ऐसी क्वेश्चन आ जाए तो पहले फील करो। हमारी डेफिनेशन किसके लिए होती है, N greater than R equal to M के लिए होती है, मतलब जिसमें एन जो हो वो एम से क्या हो, बड़ा हो, ठीक है।
बड़ा हो।
एन क्या हो गया, एम से बड़ा हो गया। अगर एन मेरा एम से बड़ा हो गया तो मैं थोड़ा रिवर्स की बात कर लेता हूँ, तो यहाँ से क्या होगा, one upon N is less than one by M, कोई दिक्कत, मतलब ये वन बाई एम क्या होगा, यहाँ पे वन बाई एम है, तो जो वन बाई एम होगा वो वन बाई एन से क्या होगा, एक्चुअल में बड़ा होगा।
yes sir बड़ा होगा।
इसका मतलब अगर मैं यहाँ से मॉडुलस हटाऊँ तो यहाँ से अगर मैं इसको ऐसा लिखूँ, समझना मेरी बात को, अगर मैं इसको ऐसा लिख दूँ one by M minus one by N, तो बोलो कोई दिक्कत आएगी, मॉडुलस लगा हुआ है बिकॉज।
और अगर मैं इसको one by m minus one by n कर दूं कोई दिक्कत आएगी? क्यों? क्योंकि एम तो बड़ा है और वन बाई एन छोटा है।
Yes sir.
अगर वन बाई एम बड़ा है, वन बाई एन छोटा है, इसका मतलब ये हुआ कि बड़े में छोटे घटाओगे तो पॉजिटिव रहेगा, पॉजिटिव में मॉडुलस का कोई मतलब नहीं होता, इसका मतलब मॉडुलस हट गया, कोई दिक्कत यहाँ तक।
नहीं।
और ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है ये छोटी होगी वन बाई एम से, अरे पक्का अगर वन बाई एम में कुछ घटा रहे हैं तो ये वैल्यू पक्का वन बाई एम से कम ही होगी, तो इसका मतलब ये वाली वन बाई एम इससे वैल्यू क्या है, बड़ी है, ठीक है।
हाँ बड़ी है यस सर।
और अगर मैं ये ले लूँ less than epsilon for all m greater than one by epsilon, कोई दिक्कत आएगी?
Yes sir. नहीं।
यानी जो एम की चॉइस होगी वो वन बाई एप्सिलॉन से क्या होगी, बड़ी होगी। कोई भी ले लो बड़ी चॉइस तो आपको एम मिल जाएगा, एक एम मिल जाएगा, और एम से बड़ा फिर जानते हो सीक्वेंस हमारा सेटिस्फाइड। आप वो एम एडजस्ट कराओ, सभी एप्सिलॉन के लिए एम एडजस्ट करा दो। हमारे पास डेफिनेशन क्या होती है, डेफिनेशन को फिल करो। Let x n be a real sequence, let x n be a real sequence for all epsilon greater than zero, there exist, for all epsilon greater than zero there exist m positive integer, वो ही ना चाहिए। अब बात को समझना, सभी एप्सिलॉन के लिए तुम कोई भी एप्सिलॉन डाल के देखो, उससे बड़ा तुम्हें एक एम मिल ही जाएगा। तुम बताओ कोई भी एप्सिलॉन बताओ, तुम डाल के देखो, बड़ा से बड़ा छोटा छोटा एप्सिलॉन डालोगे, छोटा से छोटा एप्सिलॉन डालो, उससे बड़ा तुम एम चॉइस कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तुम डाल बताओ मुझे कोई एप्सिलॉन की चॉइस दो, मैं तुम्हें एम ढूंढ के दिखाता हूँ।
टू ले लें, थ्री ले लें।
चलो तुमने लिया मान लो वन बाई टू, तो वन बाई टू से वन ही बड़ा हो गया, और ले लो कोई छोटा छोटा लो, नहीं तो फिर ढूंढ नहीं पाओगे।
Yes sir.
ऐसे हमने तुमने लिया पॉइंट जीरो टू ले लिया मान लो, तो पॉइंट जीरो टू लिया तो एक्चुअल में कितना देगा वो, फिफ्टी, फिफ्टी से बड़ा फिफ्टी वन ले लिया मैंने।
Point fifty
मेरे पास समझे नहीं समझे, एम की चॉइस मिल रही है, सभी एप्सिलॉन में एम की चॉइस मिल रही है। अगर सभी एप्सिलॉन में एम की चॉइस मिल रही है तो इसका मतलब क्या हुआ, this is a convergence, sorry this is a Cauchy sequence.
yes sir. Yes sir.
तो ये हमारा सीक्वेंस कैसा होगा, Cauchy sequence होगा। अगर एक Cauchy sequence है तो मैं कह सकता हूं कि this is a convergence sequence.
Convergence sequence.
और याद रखो जो कन्वर्जेंस सीक्वेंस होता है, every convergence sequence is a bounded sequence. तो एक बात समझ में आती है क्या, कि मेरा जो Cauchy sequence हो गया इसका मतलब वो बाउंडेड सीक्वेंस भी होगा,
Bounded sequence. Yes of course वो कन्वर्जेंट भी होगा।
है ना। बात समझना क्यों, every Cauchy sequence is a convergence sequence and every convergence sequence is a Cauchy sequence. यहां तक बात समझ में आ गई। इसका मतलब जितने Cauchy sequence है सारे सारे कन्वर्जेंस सीक्वेंस हो गए। We know that every convergence sequence is a bounded sequence.
Bounded Yes.
Converge की बात नहीं कर रहा हूं कि बाउंडेड सीक्वेंस भी कन्वर्जेंट होगा ना, एवरी सीक्वेंस यानी every convergence sequence is a bounded sequence. तो उस हिसाब से देखा जाए तो हमारा कॉसी कन्वर्जेंट देता है, कन्वर्जेंट बाउंडेड देता है, इसका मतलब कॉसी भी क्या देता है, बाउंडेड देता है। तो इसका मतलब ये जो सीक्वेंस है बाउंडेड सीक्वेंस भी होगा, ये कन्वर्जेंट भी होगा और ये बाउंडेड भी होगा। क्यों? क्योंकि ये कैसा है, Cauchy sequence है।
Cauchy sequence
अब मुझे कुछ नहीं करना, जो सीक्वेंस दिया गया है बस उसमें अगर हम कॉसी क्राइटेरिया लगा पाए, कॉसी लगा दिया तो जान लो कन्वर्जेंट हो गया, बिना शो किए वो कन्वर्जेंट हो जाएगा। नहीं समझे क्या बात? तो कन्वर्जेंट प्रूव करना फिर हमारे लिए क्या हो गया, एक सिंपल टास्क हो गया। नहीं समझे क्या बात?
yes.
तो जो क्वेश्चन हम पीछे देखे हैं इवन ऑड लगा रहे थे, अगर उनमें भी अगर आप कॉसी क्राइटेरिया लगा पाते हो लगा लो, अगर कॉसी क्राइटेरिया लगा पाते हो तो क्वेश्चन हमारे लिए क्या हो जाएगा, इजी हो जाएगा और इजी हो जाएगा, और उसको हम सिंपल वे में इसको डिस्कस कर सकते हैं। तो सबसे पहला काम होता है कि कॉसी लगाना सीखो। तो कॉसी लगाना एक क्वेश्चन में मैंने तुम्हें बता दिया, कॉसी लगाना आया, इससे कुछ आया। एक क्वेश्चन मैं और देता हूं आपको और इसमें कॉसी लगाओ। मैंने आपको दे दिया सीक्वेंस एन स्क्वायर, अब इसमें Cauchy sequence चेक करो ये कॉसी हो या नहीं। हालांकि देखते ही पता चल रहा है कॉसी है या नहीं, लेकिन तुम्हें इसको शो करना है कि कॉसी नहीं है बाय डेफिनेशन। तो कैसे शो करोगे इसको, शो करो। रियलिटी में क्या करना है, देखो कॉसी की डेफिनेशन क्या कहती है, अगर हम एन और एम चॉइस करते हैं, एम और एन कोई भी लार्ज वैल्यू होती है, लेकिन उनके लिए एम और एन कोई भी लार्ज वैल्यू हो, लेकिन उनके लिए जो सीक्वेंस के बीच का टर्म है बहुत ही छोटा होता है, उनके बीच का डिस्टेंस बहुत ही छोटा होता है, तभी हम लेस देन क्या बोलते हैं, एप्सिलॉन बोलते हैं। तभी हर एक एप्सिलॉन के लिए मुझे वो वैल्यू एडजस्ट हो जाती है। तो अगर हम उस सीक्वेंस डेफिनेशन को, अपनी कॉसी डेफिनेशन को अगर ये भी बोलें F P minus F F Q, ठीक है ना, बात वही है, F P minus F Q less than epsilon and P और Q is greater than or equal to M, ऐसा बोल दिया मैंने, तो भी हमारी कोई दिक्कत इसमें नहीं होनी चाहिए।
F Q
बात समझना, मेरी बात को क्लियर कर लेना एकदम अच्छे से, ठीक है। तो अगर हम ये भी दिखा लेते हैं तो काम हो जाएगा मेरा। तो जैसे मेरा सीक्वेंस क्या कहता है, मेरा सीक्वेंस ये कहता है कि सीक्वेंस कहता है भाई एन स्क्वायर, क्या कहता है, एन स्क्वायर। तो हम चॉइस कर लेते हैं, इसमें हमने चॉइस कर लिया है तो ये बन जाएगा मेरे पास मॉड ऑफ पी स्क्वायर और माइनस क्यू स्क्वायर बन जाएगा।
yes
इसको ब्रेक कर लो तो बन जाएगा P plus Q, P minus Q बन जाएगा।
F P yes
कोई डाउट आया? ये बना, कहा नहीं समझ में आ गई। हमने लेट कर लिया कि P equal to two M, ठीक है, to एम प्लस वन ले लो और क्यू इक्वल टू ले लो टू एम, कोई दिक्कत आई?
yes नहीं
P equal to two M plus one और क्यू इक्वल टू क्या ले लिया, टू एम, क्योंकि इसको एप्सिलॉन से कैसे कंपेयर करोगे, तो एप्सिलॉन लाने के लिए कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा।
टू एम
तो दो क्वांटिटी हमारे पास है, तो हम इसको ऐसा करते हैं, ऐसा कर लेते हैं। तो अब इन दोनों को जोड़ लो तो क्या हो जाएगा, फोर एम प्लस वन हो जाएगा, और इन दोनों को घटा दो तो क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, तो मॉडुलस को कोई फर्क पड़ेगा नहीं, तो हमारे पास ये बनेगा।
यस
और ये बताओ, अगर वन में कुछ पॉजिटिव ऐड कर रहे हो, वन में कुछ पॉजिटिव ऐड कर रहे हो तो वो क्या होगा,
बड़ा होता चला जाएगा।
बड़ा होगा, पक्का बड़ा होगा।
Yes sir
तो हमने इस टर्म में तुमने डिवाइड कर दिया कि ये दोनों हमारे पास इवन और ऑड ले लिया हमने, है ना, उसको हमने उठा के रख दिया। तो हमने देखा हमारे पास ये वैल्यू आ गई, और ये एम जो होगा हमारे पास नेचुरल नंबर होगा, कहानी समझ में आ रही होगी।
yes sir
M मेरा क्या है, नेचुरल नंबर है, तो इसका मतलब है कि फोर एम प्लस वन जो भी होगा ये वन से ग्रेटर होगा, वन से ग्रेटर होगा, तो लेस देन एप्सिलॉन होना चाहिए।
yes
तो इसको हम क्या लेस देन एप्सिलॉन लिख सकते हैं क्या? पहले बताओ, क्या मैं इसको लेस देन एप्सिलॉन लिख सकता हूँ? चलो मैं चॉइस कर लेता हूँ, किसी भी एम, कोई भी एम तुम ढूंढना है, तुम्हें कोई भी एम ढूंढ लेना है। अगर एप्सिलॉन के लिए एक भी एम एडजस्ट हो पाता है, देयर एडजस्ट लगाए ना, एक भी एम ढूंढ लेते हो तो काम हो जाएगा। मैं चलो एप्सिलॉन की चॉइस देता हूँ, मैं क्या देता हूँ, एप्सिलॉन की चॉइस देता हूँ। चलो मैंने एप्सिलॉन चॉइस कर लिया वन बाई टू। जरा एम ऐसा ढूंढ के दिखाओ इसमें जो लेस देन एप्सिलॉन हो जाए। कोई भी एम ढूंढो, एम मेरा क्या है, इंटीजर है, पॉजिटिव इंटीजर है, या फिर बोल सकते नेचुरल नंबर है। चलो ढूंढो, वन रखो चाहे टू रखो चाहे थ्री रखो चाहे फोर रखो, कुछ भी रखो, आपकी वैल्यू वन से बड़ी आएगी, छोटी नहीं आएगी।
छोटी नहीं है।
वन बाई टू कभी लेस देन होगा, ये नहीं होगा। इसका मतलब हुआ कि अगर हमें इसके लिए कोई भी एम नहीं मिला, कोई भी एम ढूंढ नहीं पा रहे हैं, वन बाई टू के लिए हम कोई एम ढूंढ पा रहे हैं क्या? नहीं ढूंढ पा रहे हैं। अगर हम कोई भी एम नहीं ढूंढ पा रहे हैं, इसका मतलब क्या हुआ कि given sequence is a divergent sequence.
divergent
नहीं समझे क्या बात? और डाइवर्जेंट क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ये cauchy sequence नहीं है। जो cauchy sequence नहीं है वो कन्वर्जेंट सीक्वेंस नहीं है, जो कन्वर्जेंट नहीं है वो क्या है, डाइवर्ड है।
मतलब डाउन
बाउंडेड हो ना हो उसका कोई मतलब नहीं। कन्वर्जेंट नहीं है तो हम ये नहीं कह सकते बाउंडेड है या नहीं, बात समझना मेरी बात को, कन्वर्स की बात नहीं करते ना उसमें हम। तो कन्वर्जेंट नहीं है लेकिन ये पक्का क्या होगा फिर, डाइवर्जेंट होगा, बाउंडेड की बात नहीं करेंगे इसमें आप। क्लियर हुआ? बाउंडेड तो अलग चेक करना पड़ेगा तुम्हें, समझ में आई कि नहीं आई? थ्योरम मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि कन्वर्जेंट थ्योरम हमने प्रूव कर रखी है, इसलिए हमने बता दिया every convergent sequence is a Cauchy sequence, तो कन्वर्जेंट थ्योरम प्रूव कर रखी है, तो कन्वर्जेंट वाली की हेल्प से हम cauchy sequence भी प्रूव कर सकते हैं, इसलिए हम इसके कोई थ्योरम प्रूफ नहीं करा रहे हैं, ठीक है। अच्छा, मेरे पास अब एक बात आती है, अगर मेरे पास दो सीक्वेंस आ गए, एक एक्स एन आ गया मान लो और एक आ गया वाई एन, ठीक है, is a Cauchy sequence, Cauchy sequence, Cauchy sequence, ठीक है। देन पहली बात कि इनका जो सम होगा वो क्या होगा, cauchy sequence होगा। दूसरा, इनका जो सब्ट्रैक्शन होगा क्या वो cauchy sequence होगा। तीसरा, इनका जो प्रोडक्ट होगा क्या वो cauchy sequence होगा। चौथा, इनका जो डिवाइड होगा क्या वो cauchy sequence होगा, ठीक है। ये बात आई, बात समझे नहीं समझे? तो हमें इतने पॉइंट पे डिस्कस करना है। तो याद रखो हमने क्या सिखाया था, हमने ये सिखाया था कि अगर कोई दो कन्वर्जेंट सीक्वेंस हैं तो उनका एडिशन भी कन्वर्जेंट सीक्वेंस होता है, उनका सब्ट्रैक्शन भी कन्वर्जेंट सीक्वेंस होता है, उनका प्रोडक्ट भी कन्वर्जेंट सीक्वेंस होता है और उनका डिवीजन भी कन्वर्जेंट सीक्वेंस होता है विद कंडीशन।
ये सर कन्वर्जन
समझ नहीं आ रहा है? तो अगर वो होता है कन्वर्जेंट सीक्वेंस होता है तो every convergent sequence is a Cauchy sequence. तो इसका मतलब ये हुआ कि ये भी क्या होगा, cauchy sequence होगा। इस cauchy sequence, बात समझ में आ रहा है नहीं आई?
यस Right
Cauchy sequence ये क्या होगा, ये भी एक cauchy sequence, ये भी होगा एक cauchy sequence, और ये भी क्या होगा, एक cauchy sequence होगा।
होगा।
तो ये भी हमारे पास एक पॉइंट निकल के आ गया है, इसको भी दिमाग में रखो। अगला क्वेश्चन है और इसको सोचो क्या होगा। जैसे हमने दिया तुम्हें सीक्वेंस दे दिया, ठीक है, one plus one by two plus one by three plus one by four plus one by five plus one by six plus one by seven plus and one plus one by N. वैसे हम लोग जानते हैं this is a divergent sequence, divergent sequence मतलब this is a not Cauchy sequence, but इसको मुझे प्रूव करना है this is a not Cauchy sequence. How can you prove it? तो सबसे पहला काम क्या है, सब
वन आएगा फिर one plus one by two आएगा फिर।
सबसे पहला काम क्या है कि मेरे पास ये होता है कि sir mod of x n minus x m, ठीक है, ये होता है।
यस सर।
अब एक्स एन जो होता है, एक्स एन में होता क्या है, one two three four five M तक, फिर एम से लेकर यहाँ तक चलता है, राइट, समझ नहीं आ रहा है।
यस सर।
एम तक तो ये कैंसिल ही कर देगा, एम तक तो ये कैंसिल ही कर देगा।
हाँ। जो बचेगा कैंसिल हो जाएगा।
तो एक्चुअली में क्या है, एक्चुअल में ये है कि एम तक तो ये कैंसिल ही कर देगा, तो इसमें जो बचेगा वो क्या होगा, एक्स एम प्लस वन होगा, एक्स एम प्लस टू होगा, एक्स एम प्लस थ्री होगा, dot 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 x m plus M होगा, अरे एक्स एन होगा कुल मिला के बात ये, या फिर एम प्लस एन नहीं एक्स एन बोलो, राइट, सुना गया।
एक्स एन प्लस थ्री होगा। Dot dot. M. Yes sir. Yes sir.
अब ये तुम कैसे करोगे आगे, इसका मतलब क्या हुआ, इसको बताओ, इसको समझाओ हमें।
X M तो सर वहाँ पर डिलीट हो गया, जो ये वाला दूसरा जो एक्सएम का बचा होगा वही है ये एक्सएम।
हम्म,
एक्सएम मतलब मान लो पूरा डिलीट हो गया वहाँ पर, जो एक्सएन एक्सएम है वो एक्सएन का यहाँ पर जो एक्सएन है उसी का एक्सएम का होगा ही।
हाँ, तो ये क्या होगा बताओ, तो ये हो जाएगा mod of one upon m plus one plus one upon m plus two plus one upon m plus three plus one upon m plus four m m upon one upon n, यही होगा, ठीक है, यहाँ तक आने समझ में आ गई, ठीक है।
One upon N. Yes.
अब ये क्योंकि एम मेरा पॉजिटिव इंटीजर है, एम मेरा क्या है, पॉजिटिव इंटीजर है, अगर एम मेरा पॉजिटिव इंटीजर है इसका मतलब इस पे हम मॉड का कोई असर नहीं पड़ेगा, तो एक्चुअली में क्या आएगा, one upon m plus one आएगा, plus one upon m plus two आएगा, plus one upon m plus three आएगा, plus one one plus one upon n आ जाएगा।
Integer. Dot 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 one upon N आएगा। यस
कोई दिक्कत? अगर मैं इसको रिप्लेस कर देता हूँ सभी को, वन टू थ्री फोर सभी को एम से रिप्लेस कर देता हूँ, तो ये m plus m, m plus m, m plus m मतलब टू एम बन जाएगा, और टू एम को ऐड कितने टाइम कर रहे हो, एम टाइम कर रहे हो, ठीक है, तो कितना हो जाएगा ये,
एम टाइम कर रहे हैं। M by N, M by
तो टू एम बाई एम है ना, तो ये बन जाएगा ग्रेटर, ये ग्रेटर होगा बेटा अगर हम रिप्लेस कर देंगे तो। टू एम मतलब बड़ा कर रहे हैं इसको, जब हम डिनोमिनेटर को बड़ा करेंगे तो वैल्यू क्या होगी, छोटी होगी, तो ये हो जाएगा one upon two m plus one upon two m plus and so on, ठीक है ना, One upon two m.
one two M. Yes sir.
Actual में ये वैल्यू बड़ी हो जाएगी और ये वैल्यू क्या हो जाएगी, छोटी, या बराबर हो जाएगी इसके, है ना, ये बराबर हो जाएगी।
Yes sir.
तो इसका मतलब ये कितने बार हम ऐड कर रहे हैं, एम टाइम ऐड कर रहे हैं, एम टाइम ऐड कर रहे हैं, तो एक्चुअली में क्या बन जाएगा ये बेटा, तो ये बन जाएगा greater than m by
Greater than one N M
टू एम, एम से मेरा कैंसिल, तो एक्चुअल में क्या आएगा वन बाई टू आ जाएगा। समझ में आ गया, वन बाई टू, मतलब ये जो वैल्यू आ गई X N minus X M is greater than one by two I,
Yes sir, epsilon बड़ा हो
समझ में आ रहा है, ये वन बाई टू से बड़ा होगा, मतलब हम वन एप्सिलॉन कोई भी वन बाई टू से छोटा ले लेते हैं तो ये कोई हमें वैल्यू दे नहीं पाएगा।
छोटा हो यस सर,
अगर हम एप्सिलॉन वन बाई फोर ले लेते हैं, एप्सिलॉन की चॉइस ले लेते हैं वन बाई फोर, तो उससे छोटा होना चाहिए, और ये कह रहा है कि इसकी जो डिस्टेंस है वन बाई टू से बड़ी ही होगी, छोटी नहीं होगी।
यस सर,
तो अगर हम एप्सिलॉन की चॉइस वन बाई फोर ले लें तो इसके लिए कोई भी एम की चॉइस हमें दे पाएगा ये? सोचो, नहीं दे पाएगा। मतलब वन बाई फोर के लिए कोई भी एम मुझे मिल नहीं पाएगा, या वन बाई थ्री के लिए भी नहीं मिल पाएगा। क्यों? क्योंकि सीक्वेंस जो है वन बाई टू से बड़ा है, समझे समझे? तो वन बाई टू से छोटी अगर हम एम की एप्सिलॉन की वैल्यू वन बाई टू भी चॉइस कर लेते हैं तो वन बाई टू से छोटी वैल्यू दे नहीं पाएगा।
यस सर,
इसका मतलब ये हुआ कि हम यहाँ पर इसको कन्वर्जेंट नहीं कह रहे हैं, क्योंकि सभी एप्सिलॉन के लिए मुझे एम मिलना चाहिए, तो मुझे यहाँ पे सभी एप्सिलॉन के लिए एम नहीं मिल रहा है, इसलिए हम इसको कन्वर्जेंट यानी cauchy sequence नहीं कहेंगे।
चार
अगर ये cauchy sequence नहीं तो ये हमारा कन्वर्जेंट भी नहीं होगा।
नहीं
बात समझ में आ रही है?
आगे
ठीक है। सीक्वेंस है तुम्हारे पास माइनस वन की पावर एन अपॉन एन, इसको देखो, वैसे कन्वर्जेंट सीक्वेंस है, रिलेटिव में कैसा है, कन्वर्जेंट सीक्वेंस है, लेकिन हमें इस पे क्या करना है,
कन्वर्जेंस Cauchy sequence
हाँ Cauchy sequence की डेफिनेशन फॉलो करानी है। अब ये देखो, ये Cauchy sequence कैसे प्रूव करोगे, इसको प्रूव कर लोगे? नहीं कर पाओगे, टफ लग रहा है, टफ लग रहा है अभी।
इसको
देखो पहले एक्सन होता है मेरे पास, देखो मॉड ऑफ एक्सन होता है माइनस एक्स एम होता है।
एक्शन होता है, फिर एक्शन एक्शन माइनस एक्सएम होता है,
चलो दिखाता हूँ तुम्हें। मॉड ऑफ एक्सन की वैल्यू क्या होगी, माइनस वन की पावर एन अपॉन एन होगी, और minus one upon minus one की power N upon एम होगी, ठीक है।
M upon M होगी
अब मैं लगाऊंगा लेस देन इक्वल टू, तो माइनस वन की पावर एन अपॉन एन और प्लस माइनस वन की power n upon m, because हम जानते हैं x minus y less than equal to mod of x plus mod of y.
and minus
अरे ये डेफिनेशन होती नहीं होती है, इस डेफिनेशन ने खोल दिया।
हाँ ठीक ठीक है,
अब माइनस का मॉड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस ही हो जाएगा।
यस सर,
एक्चुअल में बन जाएगा क्या बेटा आपका, तो ये बन जाएगा वन बाई एन और प्लस वन बाई एम।
एम हो जाएगा,
हम जानते हैं एन ग्रेटर देन क्या होता है, एम होता है।
होता है यस सर,
इसका मतलब हुआ कि one by N is less than one by M, मतलब वन बाई एम बड़ा हुआ।
यस सर,
अगर बड़ा हुआ,
तो एप्सिलॉन
अगर बड़ा हुआ तो इसको हम क्या कह सकते हैं,
अगर एम बड़ा है,
अगर ये है, अब इसके आगे तुम क्या कहोगे, बोलो।
अगर ये बड़ा है तो कौन जब ये बोला तो one plus one plus m by one upon m plus one upon n हो जाएगा। और ये लेस एंड देन एप्सिलॉन हो जाएगा ये।
देखो कॉमन सेंस वाली बात है, ये बड़ा है और डिनोमिनेटर जितना बड़ा होता है वैल्यू उतनी ही छोटी होती है।
यस सर वही छोटी हो जाती है।
अगर हम इसको रिप्लेस कर दें एम से तो जो नई वैल्यू आएगी वो इससे बड़ी होगी या छोटी होगी?
एम से। बड़ी होगी।
वो इससे बड़ी होगी क्योंकि ये हमने एम से रिप्लेस कर दिया इसको, ठीक है।
यस सर नहीं वो छोटी हो जाएगी।
तो एक छोटा रिप्लेस करोगे तो वैल्यू बड़ी आएगी, बड़ी रिप्लेस करोगे वैल्यू छोटी आएगी।
बड़ी आ जाएगी। छोटी आएगी यस सर छोटी आएगी वैल्यू वन अपॉन एम
ये वाली छोटी आएगी अगर यहाँ मैं एम रख दूँ तो छोटी आएगी।
yes yes sir
अरे भाई छोटा रखोगे तो वैल्यू बड़ी आएगी, बड़ा रखोगे वैल्यू छोटी आएगी, हम ये बोल रहे हैं।
अच्छा छोटा तो बड़ी आएगी। Yes sir yes sir yes yes sir बड़ी आ जाएगी यस सर
नहीं समझ में आ रही क्या मेरी बात, है ना? अगर तुम खुद सोचो यार, चलो मैं तुम्हें दिखा देता हूँ, चलो मैं तुम्हें दिखाता हूँ।
बड़ी एम आ जाएगी।
यहाँ तक ये बात समझ में आई आ गई।
आ गई।
अगर हम इसमें बहुत side one by M add कर देते हैं तो इक्वालिटी में कोई इफेक्ट आएगा क्या?
नहीं।
इससे ये बड़ा होगा नहीं होगा?
होगा।
ये बड़ा होगा ना, वही तो हम इतनी देर से बोल रहे हैं।
यस सर
One upon M plus one by M, नहीं समझना क्या बात आ गई।
आ गई।
अगर ऐसा है तो ये क्या हो गया, टू बाई एम होगा नहीं हो गया, इक्वल टू क्या हो गया, टू बाई एम हो गया।
यस सर बाई एम
इसका मतलब मुझे एप्सिलॉन की चॉइस मिल गई और ये लेस देन एप्सिलॉन ले रहा हूँ मैं, लेस देन एप्सिलॉन ले रहा हूँ। अब तुम कोई भी एप्सिलॉन दो मुझे एम मिल जाएगा, कोई भी तुम एप्सिलॉन दो मुझे एम मिल जाएगा बेटा, कोई छोटा छोटा एप्सिलॉन दो तुम,
छोटे छोटा। मान लो ज़ीरो पॉइंट वन दे दिया।
तुमने जीरो पॉइंट वन दिया, ठीक है। अब पॉइंट वन से छोटा लाना है तो एम की वैल्यू ले लो फिफ्टी
फिफ्टी यस
करके देखो, पॉइंट वन से छोटा आ गया।
ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो आएगा ये।
तुम कोई छोटा छोटा दे दो, हम बता रहे हैं।
ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर आएगा ये।
हाँ
ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर.
हाँ तो आया तो पॉइंट वन से छोटा ही है ना।
Yes sir
तुम कोई भी पॉइंट, कोई भी छोटा छोटा तुम एप्सिलॉन देकर देखो, मैं तुम्हें कोई भी एम की वैल्यू दे सकता हूँ। इसका मतलब मेरे पास एम की चॉइस क्या हो गई, मेरे पास जो एम हो गया वो greater than or equal to, sorry greater than किससे, ग्रेटर देन बन गया ये टू बाई एप्सिलॉन से। अब कोई भी तुम एप्सिलॉन की चॉइस रखोगे यहाँ पर तुम्हें एम मिल जाएगा, कोई भी रख के देख लेना, तुम्हें यहाँ एम इससे बड़ा मिल ही जाएगा, करके देख लो।
yes मिल जाएगा। का
तो तुम्हें हर एक एप्सिलॉन के लिए एम की चॉइस है।
यस
इसका मतलब हर एक एप्सिलॉन के लिए अगर एम की चॉइस है तो given sequence is a Cauchy sequence, और अगर कोई given sequence is a Cauchy sequence है तो इसका मतलब ये क्या हुआ, कन्वर्जेंस सीक्वेंस हुआ। अगर ये कन्वर्जेंस सीक्वेंस है बेटा तो इसका मतलब बाउंडेड भी है, कोई दिक्कत नहीं है।
बाउंडेड अच्छा सर जैसे मान लो छोटी वैल्यू में बड़ी वैल्यू बड़ी वैल्यू रिप्लेस करते हैं कि बड़ी छोटी में बड़ी बड़ी से छोटी करते हैं?
देखो कॉमन सेंस लगाओ, मैं क्या कह रहा हूँ, डिनोमिनेटर जितना बड़ा करते जाओगे वैल्यू उतनी ही छोटी होती जाएगी।
हम्म। छोटी होती जाएगी।
अगर तुम m को रिप्लेस करोगे n से तो ये भी डिनोमिनेटर बड़ा हो गया, इसका भी डिनोमिनेटर बड़ा हो गया।
हम्म।
इसका मतलब ये हुआ कि जो नई वैल्यू बनी ये वाली, सपोज कर लो वन बाई एन और प्लस वन बाई एम है, ठीक है।
हम्म। यस सर
तो इसमें ये आया कि अगर मैं रिप्लेस करूँ सर एम को एन से तो क्या दिक्कत है। तो एम को अगर एन से रिप्लेस किया, क्योंकि हम जानते हैं n is greater than m है, मतलब एम छोटा है एन बड़ा है, तो अगर अब ये छोटी वैल्यू है, इसका मतलब इसका जो रिजल्टेंट वैल्यू वो बड़ा दे रहा था, डिनोमिनेटर छोटा मतलब वैल्यू बड़ा दे रहा है।
एन बड़ा है। बड़ा दे रहा था। यस सर।
जैसे मान लो एक बटे दो रखा और एक बटे पाँच रखा, तो इसमें डिनोमिनेटर बड़ा मतलब ये वैल्यू छोटा हो गया, ये डिनोमिनेटर छोटा है मतलब वैल्यू बड़ा हो गया, ठीक है।
पाँच रखा। बड़ा हो गया। यस सर।
तो सिंपल सा रूल होता है ना उससे। तो अगर तुमने डिनोमिनेटर को और बड़ा कर दिया तो मतलब जो वैल्यू मिलेगी वो क्या मिलेगी, छोटी मिल जाएगी।
छोटी मिली।
तो इसका मतलब ये वैल्यू बड़ी हो गई, one by N plus one by N हो गया, बड़ी हो गई, ये छोटी हो जाएगी, ये बड़ी हो जाएगी।
यस सर।
लेकिन अगर तुमने एन को रिप्लेस कर दिया किससे, एम से, तो वो वैल्यू जो बनेगी वो क्या होगी, जैसे हम बोले one by M plus one by M, तो ये बड़ा कि ये बड़ा।
एम से।
अब एक्चुअली में ये छोटा था, एम क्या है, छोटा है, और इसको बड़े वाले को भी मैंने छोटा कर दिया, बड़े वाले को भी मैंने क्या कर दिया, छोटा।
यस सर। छोटा कर दिया।
तो छोटा मतलब होता है वन बाई एम करने से वो वैल्यू बड़ा हो जाता है। अगर एम मेरा छोटा है तो उल्टा करूँगा उसका क्या हो जाएगा, वो बड़ा हो जाएगा।
छोटा हो बड़ा हो जाएगा। यस सर।
अरे छोटे का इन्वर्स बड़ा, बड़े का इन्वर्स छोटा, नहीं समझा क्या बात,
उल्टा बड़े का इन्वर्स छोटा। यस सर। छोटे का इन्वर्स बड़ा और बड़े का इन्वर्स छोटा।
कैसे दिखाऊं, कैसे समझे।
हो समझ में आ गई।
जैसे टू और थ्री है, अब ये बड़ा है, इन्वर्स करो जरा,
हम्म। ये बड़ा तो वन अपॉन इन्वर्स कर देंगे तो बड़ा हो, ये छोटा हो जाएगा और ये बड़ा हो जाएगा।
वही तुम इतनी देर से चिल्ला रहे हैं,
यस सर।
नहीं समझा क्या बात, ठीक है। कंफ्यूजन है अभी, क्लियर है?
नहीं।
इनक्वालिटी पढ़ाया तो था आई थिंक मैंने, सबसे पहले लेक्चर हमको तो इनक्वालिटी पे हुआ था मेरा।
यस सर।
अब लग रहा होगा नहीं इनक्वालिटी इंपॉर्टेंट थी, है ना, शुरुआत में बताया होगा, लग रहा होगा क्या बता रहे हैं गुरुजी।
यस सर। नहीं, इक्वालिटी इक्वालिटी सब जगह लगती है, सब जगह लगती है।
हम्म? असली मैथ है limit और इनक्वालिटी, limit और इनक्वालिटी असली मैथ वही है, सारी मैथ बेकार, सब मैथ का एक ही अप्रोच है, अप्रोच करना यानी limit, और इनक्वालिटी बड़ा छोटा यानी इनक्वालिटी।
यस। limit हो गया, छोटा से बड़ा। Yes sir.
हर एक काम में तुम्हें ये मिलेंगे, समझे नहीं, असली मैथ ही यही है। बस मैं की अगला क्वेश्चन दे रहा हूँ, रब कर दूँ।
Yes sir.
जिंदगी की सफर है सुहाना, यहाँ को क्या हो किसने जाना। One plus one by three plus one by five plus one by seven plus and so on plus one by two n minus one. Clear? Question करो।
देखो क्या होता है, X N minus X M होता है, राइट।
X M yes sir.
इसका मतलब अगर हम इसमें ब्रेक कर लेते हैं तो इसको लिखेंगे one plus one by three plus one by five plus one by seven plus plus and so on one by two की power n minus one plus one by two की पावर, मान लो एम तक लिखा मैंने, पहले एम तक लिखा, एम माइनस वन, अगला आएगा टू की power M plus one, अगला आएगा वन अपॉइंट टू की पावर एम प्लस थ्री,
One by N two M plus one नहीं टू एम आएगा। अगला अगला टू एम।
हाँ टू एम नहीं आएगा, और चल रहा है एम की वैल्यू, एम की वैल्यू अगला रखो, एम प्लस वन रखो, एम प्लस वन रखो एम की जगह पे, एम की जगह पे एम प्लस वन रखो, तो क्या आएगा टू एम प्लस टू और माइनस वन को मिला के टू एम प्लस वन, अगला आएगा टू एम प्लस थ्री, अगला आएगा two m plus five plus and so on, तब जाओगे तो तब मिलेगा टू एन माइनस वन मिलेगा।
अच्छा और टू हाँ one yes sir. Two M plus five
बस समझ में आ गई।
yes sir.
इसमें मैं माइनस कर रहा हूँ, क्या माइनस कर रहा हूँ, एक्स एम। एक्स एम का मतलब वो one plus one by three plus one by five plus one by seven plus one by nine plus and one plus one by two की पावर एम माइनस वन, ये कर रहा हूँ माइनस, तो ये सीधा कैंसिल हो जाएगा।
Yes sir.
कोई डाउट आया यहाँ तक?
नहीं।
इसका मतलब बचेगा क्या मेरे पास, तो मेरे पास बचेगा बेटा one upon two m plus one plus one upon two m plus three plus one upon two m plus five plus and so on one upon two n minus one.
by five
कोई दिक्कत आई यहाँ तक?
नहीं।
नहीं आई, पक्का समझ में आ गया?
यस
तो इस तरीके से अब तुम्हें आगे सोचना है कि आगे क्या होगा। इसको हम एम से रिप्लेस कर दें, वन थ्री फाइव इस तरह एम से रिप्लेस कर देंगे।
फाइव
अगर हम एम से रिप्लेस कर देते हैं एक्स, ठीक है, एम से रिप्लेस कर देते हैं तो क्या बनेगा बेटा,
एम से वन थ्री फाइव तो हो जाएगा two M plus one plus two M plus three
वन थ्री फाइव यानी टू एम माइनस वन है ना,
M plus one minus one
वन थ्री फाइव मतलब टू एम माइनस वन, तो टू एम टू एम मतलब फोर एम और फोर एम माइनस वन हो जाएगा अगला, अगर हम इसको टू एम से रिप्लेस करते हैं, ठीक ना,
one yes yes sir.
टू एम माइनस वन से रिप्लेस करना पड़ेगा, करके देख लें, टू एम माइनस वन से है ना, तो two m minus one two m, n को मैं रिप्लेस कर रहा हूँ टू एम माइनस वन से, बात समझना, तो क्या बनेगा जरा बताना, तो क्या बन जाएगा जरा बताओ,
हाँ टू एम माइनस वन हो जाएगा one upon four.
One upon two m ही बनेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक वैसे चलेगा, कल क्लियर। यहाँ तक देखो, देखो जहाँ एन है वहाँ क्या रखो, टू एम माइनस वन, तो यहाँ क्या हो जाएगा बताओ, यहाँ बीच में कोई दिक्कत नहीं है बेटा, यहाँ लास्ट वाले टर्म में देखो क्या आएगा,
Yes sir केवल टू एम माइनस वन रखेंगे इसमें
तो एन की जगह पे टू एम माइनस वन रखो,
तो हो जाएगा four M minus two.
Two m minus one रख रहे हो क्या रख रहे हो,
N की जगह में रखना है ना
चलो तुम टू एम रखो, ज़्यादा बवाली खत्म, टू एम रखो, अब तो रख सकते हो ना, क्या हो जाएगा फोर एम माइनस वन, कोई डाउट आया क्या, समझ में आ गया ना, आ गया।
हो जाएगा फोर एम नहीं आ गया।
अगर हम रिप्लेस कर देते हैं इसको टू एम माइनस वन से, तो सभी four m minus one, four m minus one, four m minus one बन जाएगा।
Yes sir.
बन जाएगा, जरा देखो, समझे नहीं समझे?
टू एम
तो ये बनेगा टू एम, समझो इसमें टू एम, इसमें two M, two M, two M, अगर रिप्लेस कर दोगे तो क्या बनेगा ये बताओ? हाँ बन जाएगा, पक्का बन जाएगा।
इसमें मान लो टू एम माइनस वन रखेंगे तो हो जाएगा कितना?
हाँ रख के देखो, बन जाएगा पक्का, ठीक है।
ये माइनस वन हो जाएगा।
और पॉजिटिव है तो मॉड का कोई काम नहीं है, तो अगर ये करेंगे तो इसको रिप्लेस कर दो तो ये हो जाएगा one upon two M plus two M, value यही बढ़ेगी क्योंकि हमने डिनोमिनेटर को बड़ा कर दिया, Denominator बड़ा किया तो वैल्यू यही बड़ी होगी ना, plus one upon two M plus two M, clear नहीं clear, plus and so on.
Yes sir, yes sir.
ये टर्म कितने टोटल एम टर्म है, कितने टर्म है ये?
M term.
हाँ तो ये बनेगा प्लस, इसको रिप्लेस कर रहा हूँ तो ये बन जाएगा one upon two M plus two M, बात समझ में आ गई?
Yes sir.
हाँ डिनोमिनेटर को मैंने बड़ा कर लिया, वन जो माइनस किया उसको हटा दिया तो टू फोर एम हो रहेगा, तो उसी को हमने बड़ा कर लिया। तो ये तो समझ में आ गया कि वैल्यू क्या हो जाएगी, छोटी वैल्यू क्या हो जाएगी, बड़ी। तो इसको मतलब है four M four M four M ऊपर एम टाइम, तो इसका मतलब है क्या जुड़ गया, तो ये जुड़ गया एक्चुअली में जुड़ गया M upon four M, M से एम कैंसिल हुआ तो मतलब एक्चुअली मुझे मिल गया वन बाई फोर।
बड़ी हो जाएगी। फाइव।
इसका मतलब ये जो सीक्वेंस मिलेगा वो वन बाई फोर से क्या होगा, बड़ा होगा।
यस।
तो हम कोई भी वैल्यू वन बाई फोर या वन बाई फोर से छोटी लेते हैं, एप्सिलॉन में चॉइस करते हैं, तो ये सीक्वेंस हमें उसके लिए एम की वैल्यू दे नहीं पाएगा। इसका मतलब हुआ कि ये सीक्वेंस क्या होगा, हाँ डाइवर्जेंट होगा।
कन्वर्जेंट। डाइवर्जेंट होगा। Yes sir.
क्या होगा, डाइवर्जेंट। बिकॉज क्यों, क्योंकि ये Cauchy sequence फॉलो नहीं किया। अगर ये Cauchy sequence नहीं है, is not Cauchy sequence, इसका मतलब ये डाइवर्जेंट सीक्वेंस है। क्लियर है?
Yes sir.
हम्म।